फाल्गुन माह के कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी तिथि को महाशिवरात्रि का पर्व मनाया जाता है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार इस तिथि पर देवों के देव महादेव और माता पार्वती का विवाह हुआ था। देश भर में महाशिवरात्रि के दिन शिव भक्तों में अधिक उत्साह देखने को मिलता है। साधक मंदिर और घर में भगवान भोलेनाथ और मां पार्वती की विशेष पूजा अर्चना करते हैं, साथ ही व्रत भी रखते हैं। मान्यता के अनुसार ऐसा करने से भगवान शिव प्रसन्न होते हैं और शुभ फल की प्राप्ति होती है। वैसे तो भोले शंकर की पूजा करने के लिए हर दिन शुभ माना जाता है, लेकिन महाशिवरात्रि का भी अलग ही महत्व है। इस दिन भगवान भोले शंकर की पूजा करने से भक्तों को विशेष लाभ की प्राप्ति होती है। महाशिवरात्रि के दिन देश भर के सभी शिव मंदिर में भक्तों की भारी भीड़ उमड़ती है। चलिए जानते हैं कि महाशिवरात्रि के पर्व को क्यों मनाया जाता है, इसके साथ ही शुभ मुहूर्त और पूजा विधि के बारे में भी। फाल्गुन माह के कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी तिथि को शिव जी की और माता पार्वती का विवाह हुआ था, इसलिए इस पर्व को शिव और पार्वती के विवाह के उपलक्ष्य में मनाया जाता है। इस दिन को शिव भगत बेहद खास मानते हैं। भोलेनाथ के भक्त इस दिन श्रद्धा भाव और पूरे हर्ष उल्लास के साथ मनाते हैं शिव महाशिवरात्रि को। अब बात करते हैं कि महाशिवरात्रि पर शिव जी को जल कब चढ़ाएं। सुबह चार बजे से लेकर शाम को चार बजे तक आप शिव जी पर जल चढ़ा सकते हैं। अब जानते हैं कि इसकी पूजा विधि के बारे में। महाशिवरात्रि के दिन ब्रह्म मुहूर्त में उठें और दिन की शुरुआत महादेव और मां पार्वती के ध्यान से करें। अब स्नान कर साफ वस्त्र धारण करें और सूर्य देव को जल अर्पित करें। चौकी पर लाल और पीला कपड़ा बिछाकर भगवान शिव और माता पार्वती की प्रतिमा स्थापित करें। इसके बाद उनका गंगा जल, कच्चे दूध और दही समेत विशेष चीजों से अभिषेक करें। इसके बाद दीपक जलाकर भगवान शिव और माता पार्वती की विधि पूर्वक पूजा करें। इसके साथ ही महादेव को बेलपत्र, भांग, धतूरा, फल, फूल समेत आदि चीजें अर्पित करें। महादेव की आरती और शिव चालीसा का पाठ करें। साथ ही भगवान शिव के प्रिय मंत्रों का भी जाप करें। इसके पश्चात भोग लगाएं और अंत में लोगों को प्रसाद का वितरण करें। इसके साथ ही महाशिवरात्रि पर व्रत करने का भी क्या महत्व है, चलिए जानते हैं। शिव पुराण में बताया गया है कि जो शिव भक्त शिवरात्रि और महाशिवरात्रि पर व्रत रखते हैं और भगवान भोलेनाथ की भक्ति भाव के साथ पूजा अर्चना करते हैं, वे भक्त पूरे साल भगवान शिव की पूजा का फल एक दिन में पा लेते हैं। इसलिए शिव कृपा की इच्छा रखने वाले शिव भक्तों को शिवरात्रि के दिन व्रत अथवा फलहार रखना, भगवान भोलेनाथ का व्रत करना चाहिए और रात्रि काल में भी विशेष रूप से शिव जी की पूजा अर्चना करनी चाहिए। आज के लिए बस इतना ही। नगरी परिवार की तरफ से आप सभी को महाशिवरात्रि की ढेर सारी शुभकामनाएं। धन्यवाद।